सबसे पहले शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। डीडीसी के नवीनतम संस्करण का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया था? डीडीसी के जो नवीनतम संस्करण है उसका प्रकाशन पूछा गया है, किसके द्वारा किया गया था? तो ई में Seymour, Melvil Dewey, J S Mitchell या जे पी कोमारामी। तो किसके द्वारा किया गया था अभी? राइट आंसर होगा ऑप्शन है सी, जे एस मिचेल द्वारा डीडीसी का जो अंतिम यानी कि नवीनतम संस्करण था उसका प्रकाशन किया गया था। यदि डीडीसी के सर्वाधिक बार प्रकाशन की पूछे तो ये ई में सेम्योर द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? सेम्योर द्वारा इसका सर्वाधिक प्रकाशन किया गया था। सात बार प्रकाशन किया गया था। चौथे से लेकर दसवीं तक है संस्करण का जो प्रकाशन है वो ई में सेम्योर द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, information for all programme I F A P, information for all programme कार्यक्रम की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी, यानी कि कौन सी संस्था थी जिसने ये कार्यक्रम है वो शुरू किया था? IFLA, I L A, I C S U या यूनेस्को। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यूनेस्को द्वारा ये शुरुआत किया गया था और सन 2001 में इसकी शुरुआत है यूनेस्को द्वारा की गई थी। किसकी? इंफॉर्मेशन फॉर ऑल प्रोग्राम कार्यक्रम की शुरुआत। अगला क्वेश्चन है question number three, doctor S R Ranganathan के पुस्तकालय विज्ञान से संबंधित प्रथम गुरु कौन थे? डॉक्टर एस आर रंगनाथन के पुस्तकालय विज्ञान से संबंधित प्रथम गुरु कौन थे? Edward B Ross, W C B Sears, Melvil Dewey या जे डी ब्राउन। तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन बी राइट होगा, डब्ल्यू सी बी सेयर्स थे। एडवर्ड बी रोस बता रहे हैं कुछ, लेकिन ये नहीं होगा क्योंकि एडवर्ड बी रोस मैथ के, गणित के गुरु थे, इनके प्रथम गुरु तो थे लेकिन ये इनके मैथ के गुरु थे। आपसे पूछा गया है पुस्तकालय विज्ञान से संबंधित, तो ये थे W C B Sears. J D Brown द्वारा ओपन एक्सेस सिस्टम की शुरुआत की गई थी। किसके द्वारा? जे डी ब्राउन द्वारा। मेलविल डेवी ने डीडीसी की डीडीसी का प्रतिपादन किया था। एडवर्ड बी रोस इनके गणित के गुरु यानी कि मैथ के गुरु या प्रथम गुरु थे, लेकिन पुस्तकालय विज्ञान से संबंधित प्रथम गुरु डब्ल्यू सी बी सेयर्स थे। J D Brown open access system के प्रणेता थे। अगला क्वेश्चन, डॉक्टर एस आर रंगनाथन को डीलिट की मानद उपाधि कब प्रदान की गई? डीलिट की मानद उपा-, उपाधि है वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन को किस वर्ष प्रदान की गई थी? उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ अड़तालीस, अठारह सौ चौंसठ या उन्नीस सौ बहत्तर। तो अब तक डॉक्टर एस आर रंगनाथन को दो बार पुस्तकालय विज्ञान में, वो सॉरी, डीलिट की उपाधि मिल चुकी है। दो बार पुस्तकालय विज्ञान में नहीं, डीलिट की उपाधि। तो मानद जो उपाधि है इनकी, वो इनको मिली थी, ऑप्शन बी राइट होगा, 1948 में, मानद उपाधि 1948 में। इसके अलावा इनको जो पुस्तकालय विज्ञान से संबंधित डीलिट की उपाधि ये मिली थी इनको उन्नीस में। मानद उपाधि इनको दी गई थी 1948 में और ये दी गई थी दिल्ली यूनिवर्सिटी द्वारा। किसके द्वारा? दिल्ली विश्वविद्यालय द्वारा इनको प्रथम मानद उपाधि उन्नीस सौ अड़तालीस में प्रदान की गई, जबकि इनको उन्नीस में पुस्तकालय विज्ञान से संबंधित उपाधि भी डीलिट की उपाधि प्रदान की गई थी। अगला क्वेश्चन, एल सी एस एच यानी कि library of Congress subject headings का बारहवां संस्करण कितने वॉल्यूम्स में प्रकाशित किया गया था? बारहवां संस्करण पूछा एल सी एस एच का कितने वॉल्यूम्स में प्रकाशित हुआ? तीन, पाँच, एक या चार? तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, तीन वॉल्यूम में इसको प्रकाशित किया गया था। कितने वॉल्यूम्स में ये प्रकाशित हुआ? तो तीन वॉल्यूम्स में इसका प्रकाशन किया गया था। इसकी जो शुरुआत है वो अट्ठारह सौ अट्ठानवे में हुई थी। Library of Congress subject heading का जो पहला संस्करण वो इसका आया था अट्ठारह सौ अट्ठानवे में। इसका जो नवीनतम नवीनतम संस्करण है वो अड़तीसवां था, 2016 में प्रकाशित किया गया। कौन सा? अड़तीसवां इसका जो संस्करण था वो 2016 में, जबकि जो इसका सैंतीसवां संस्करण था उसका प्रकाशन 2014 में किया गया था। एल सी एस एच का बारहवां संस्करण तीन वॉल्यूम्स में प्रकाशित हुआ। प्रथम इसका जो संस्करण था वो अट्ठारह सौ अट्ठानवे में प्रकाशित किया गया। इसका जो अंतिम नवीनतम संस्करण 2016 में, जो अड़तीसवां संस्करण था इसका, और सैंतीसवां 2014 में इसका संस्करण प्रकाशित हुआ था। L C S H library of Congress subject headings.
अगला क्वेश्चन है, उन्नीस से उन्नीस सौ तिरानवे तक 1964 से लेकर 1993 तक आईएनबी इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी के प्रकाशन की अवधि क्या थी? आईएनबी के प्रकाशन की अवधि पूछा गया है उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे तक। त्रैमासिक, वार्षिक, मासिक या अर्धवार्षिक? तो ऑप्शन सी राइट होगा इसमें। ये मासिक अवधि में प्रकाशित किया जाने लगा था उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे तक। इसकी जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ उन्नीस सौ अट्ठावन में आईएनबी का प्रारंभ हुआ और उन्नीस सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस तक इसे त्रैमासिक प्रकाशित किया जाता था। किस प्रकार से? हर तीन माह बाद इसका प्रकाशन किया जाता था। इसकी शुरुआत से लेकर उन्नीस सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस तक। इसका जो पहला संस्करण है यानी कि उन्नीस सौ अट्ठावन, तो ये आया था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को प्रकाशित किया गया था। इसका जो कंप्यूटराइज्ड, इसका कंप्यूटराइज्ड जो प्रकाशन है आईएनबी का, वो प्रकाशित किया गया था जून 2000 में। जून 2000 में इसका कंप्यूटराइज्ड आईएनबी का प्रकाशन प्रारंभ प्रकाशित किया गया था जून 2000 में। इसका जो प्रकाशन है वो चौदह इंग्लिश अंग्रेजी समेत चौदह भारतीय भाषाओं में इसका प्रकाशन है किया जाता है। आईएनबी की बात कर रहे थे हम, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी की। अगला क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ यूनिवर्सिटीज ईयरबुक का प्रकाशन कहाँ से किया जाता है? कॉमनवेल्थ यूनिवर्सिटीज ईयरबुक का प्रकाशन है वो कहाँ से किया जाता है? वाशिंगटन, नई दिल्ली, लंदन या ब्रिटेन से? तो राइट आंसर क्या होगा? वार्षिक रूप से ईयरबुक है तो ये वार्षिक रूप से प्रकाशित होगी और इसका जो प्रकाशन है वो लंदन से किया जा रहा है। ऑप्शन सी इसमें क्या होगा? राइट, लंदन से इसका प्रकाशन किया जाता है कॉमनवेल्थ यूनिवर्सिटीज ईयरबुक का। इसका जो प्रकाशन है वो पालग्रेव मैकमिलन द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? पालग्रेव मैकमिलन द्वारा इसका प्रकाशन है किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, इन्फा की स्थापना कब हुई थी? इन्फा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ सत्तावन या उन्नीस सौ साठ? राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन ए होगा उन्नीस सौ उनसठ, नाइनटीन फिफ्टी नाइन में इसका स्थापित किया गया था इन्फा को, और ये चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को, चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को दुर्गादास द्वारा, किसके द्वारा?
दुर्गादास द्वारा इसको स्थापित किया गया था उन्नीस सौ उनसठ में, चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनसठ में। अगला क्वेश्चन है, एनसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना का प्रथम ऑनलाइन संस्करण किस वर्ष प्रकाशित किया गया था? एनसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना का जो प्रथम ऑनलाइन संस्करण था वो किस वर्ष प्रकाशित किया गया? अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ तीन या उन्नीस सौ छियानवे? राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन डी राइट होगा इसमें। उन्नीस सौ छियानवे में इसका प्रकाशन किया गया था एनसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना के प्रथम ऑनलाइन संस्करण का। इसका जो पहला संस्करण है एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का प्रथम प्रिंट संस्करण, यानी इसकी शुरुआत हुई थी अठारह सौ उनतीस से लेकर अठारह सौ तैंतीस तक इसका प्रकाशन किया गया था प्रथम संस्करण का। जबकि इसका जो अंतिम प्रिंट अंतिम प्रिंट संस्करण है वो आया था 2006 में। अंतिम प्रिंट संस्करण इसका 2006 में आया था। शुरुआत अठारह सौ उनतीस से तैंतीस, प्रथम ऑनलाइन संस्करण 1996 उन्नीस सौ छियानवे में। अगला क्वेश्चन है, हैंसन ने सूचना स्रोतों के प्रकार बताए हैं। हैंसन ने कितने प्रकार के सूचना स्रोत बताए अभी? तीन, दो, चार या पाँच? तो ऑप्शन बी राइट होगा इसमें, दो प्रकार के सूचना स्रोत हैंसन द्वारा बताए गए हैं। बात करते हैं डॉक्टर एस आर रंगनाथन की, तो रंगनाथन ने चार प्रकार के, कितने? चार प्रकार के संदर्भ स्रोत बताए हैं। जबकि डेनिस और ग्रोगन दोनों ने, किसने? डेनिस और ग्रोगन दोनों ने तीन प्रकार के सूचना स्रोत बताए हैं। हैंसन ने दो प्रकार के, प्राथमिक और द्वितीयक स्रोत। रंगनाथन ने चार प्रकार के। अगला क्वेश्चन, संदर्भ सेवा में न्यूनतम, मध्यम और अधिकतम का सिद्धांत किसने दिया था? संदर्भ सेवा में न्यूनतम, मध्यम और अधिकतम का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? Louis Source, Samuel Rothstein, James I Wire या डब्ल्यू ए काटज। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सैमुअल रोथस्टीन द्वारा यह सिद्धांत है वो दिया गया था न्यूनतम, मध्यम और अधिकतम का। किसके द्वारा? सैमुअल रोथस्टीन द्वारा। ऑप्शन है बी राइट होगा इसमें।
अगला क्वेश्चन है, पुस्तकालय में पाठकों को व्यक्तिगत सेवा देने का की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? पुस्तकालय में पाठकों को व्यक्तिगत सेवा प्रदान करने की जो शुरुआत है वो किसके द्वारा की गई? Louis Source, Samuel Rothstein, Samuel Sweetgreen या जेम्स आई वायर। तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन सी होगा, सैमुअल स्वेटग्रीन द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी पुस्तकालय में पाठकों को व्यक्तिगत सेवा की, और ये शुरुआत की गई थी अठारह सौ छिहत्तर में। किसके द्वारा? सैमुअल स्वेटग्रीन द्वारा। अगला क्वेश्चन है, आईएसबीएन का प्रत्यय तत्व कितने अंकों से मिलकर बना होता है? दो अंक, तीन अंक, चार अंक या छह अंक? आईएसबीएन का जो प्रत्यय तत्व है उसमें कितने अंक होते हैं या कितने अंकों से मिलकर बनता है? तो ऑप्शन बी राइट होगा, इसमें तीन अंकों से मिलकर इसका निर्माण होता है। आईएसबीएन के प्रत्यय तत्व का निर्माण पूछा गया है तो तीन अंक होते हैं। अगला क्वेश्चन है, नेशनल यूनियन कैटलॉग के प्रकाशन की अवधि क्या है? नेशनल यूनियन कैटलॉग के प्रकाशन की अवधि क्या है? मासिक, अर्धवार्षिक, वार्षिक या त्रैमासिक? तो ऑप्शन ए राइट होगा, मासिक है। नेशनल यूनियन कैटलॉग के प्रकाशन की अवधि क्या है? मासिक, मंथली प्रकाशन किया जाता है। और इसका जो प्रकाशन है वो library of Congress, L O C, library of Congress द्वारा उन्नीस सौ चौरासी से वाशिंगटन में किया गया था। सर्वप्रथम शुरुआत वाशिंगटन से उन्नीस सौ चौरासी में इसका प्रकाशन है वो किया गया था। नेशनल यूनियन कैटलॉग का प्रकाशन की अवधि मासिक किसके द्वारा? तो एलओसी यानी कि लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस द्वारा इसका प्रकाशन किया जाता है। अगला क्वेश्चन, स्वोट विश्लेषण तकनीक का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? स्वोट विश्लेषण तकनीक का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? Douglas McGregor, J M Juran, Bernard, Albert S Humphrey. Right answer क्या होगा अभी? अल्बर्ट एस हैम्फ्रे होगा। इसके द्वारा जो स्वोट विश्लेषण तकनीक है उसका आविष्कार किया गया था। किसके द्वारा? अल्बर्ट एस हैम्फ्रे। अगला क्वेश्चन है, शास्त्रीय विचारधारा के जनक कौन थे? Henri Fayol, F W Taylor, Abraham Maslow यानी कि ए मास्लो या लूथर गुलिक। तो राइट आंसर क्या होगी? ऑप्शन ए होगा, हेनरी फ्योल थे। कौन थे? हेनरी फ्योल ने शास्त्रीय विचारधारा का प्रतिपादन किया था, जनक है इसके हेनरी फ्योल। अगला क्वेश्चन, यूनिमार्क के सेकंड संस्करण का प्रकाशन कब हुआ? यूनिमार्क के सेकंड संस्करण का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? 1970, 1977, 1980 या 2008? तो राइट आंसर क्या है अभी?
राइट आंसर होगा ऑप्शन है सी, 1980 में इसके सेकंड संस्करण का प्रकाशन किया गया था। कब है? 1980 में। इसकी जो शुरुआत है यानी कि जो पहला संस्करण है यूनिमार्क का वो आया था 1977, 1977 से इसकी शुरुआत हुई थी। इसका जो दूसरा संस्करण है वो 1980 में, जबकि इसका जो वर्तमान संस्करण है वो 2008 में प्रकाशित किया गया है। किसका? यूनिमार्क का। अगला क्वेश्चन है, यूनिमार्क हैंडबुक का प्रकाशन कब किया गया था? यूनिमार्क हैंडबुक का प्रकाशन है वो किस वर्ष किया गया था? 1970, 1983, 1980 या 2008। तो ऑप्शन बी राइट होगा इसमें, 1983, 1983 में यूनिमार्क हैंडबुक का प्रकाशन किया गया था। ऑप्शन बी क्या होगा इसमें? राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, ए सी आर सेकंड यानी ए सी आर टू में लगातार दो आख्या जोड़ने के लिए किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? ए सी आर टू में लगातार दो आख्याओं को जोड़ने के लिए किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? बराबर, स्पेस, हाइफन या बी और सी दोनों का, यानी कि हाइफन और स्पेस दोनों का। तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन ए होगा, इक्वल यानी कि बराबर चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। बराबर चिन्ह का प्रयोग है वो ए सी आर टू में लगातार दो आख्याओं को जोड़ने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, डीडीसी का पंद्रहवां संस्करण कितने खंडों में प्रकाशित किया गया था? डीडीसी का जो पंद्रहवां एडिशन है उसे कितने खंडों में प्रकाशित किया गया था? दो खंड, तीन खंड, एक खंड या चार खंड? तो ऑप्शन सी राइट होगा, एक खंड में ही प्रकाशित हुआ था ये डीडीसी का जो पंद्रहवां संस्करण है उसका प्रकाशन। ऑप्शन सी क्या होगा इसमें? राइट होगा। भारत में डॉक्टर एस आर रंगनाथन का जन्म दिवस पुस्तकालय दिवस के रूप में कब से मनाया जा रहा है? भारत में पुस्तकालय विज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले डॉक्टर एस आर रंगनाथन का जो जन्म दिवस है वो पुस्तकालय दिवस के रूप में कब से मनाया जा रहा है? वैसे इनका 9 अगस्त है, लेकिन ऑथेंटिक 12 अगस्त माना जाता है इनका वैसे, और इसी दिन पुस्तकालय दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को। तो ये कब से मनाया जा रहा है? 1933, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ अड़तालीस या उन्नीस सौ बानवे। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 1984, उन्नीस सौ चौरासी से डॉक्टर एस आर रंगनाथन का जो जन्मदिवस है यानी कि 12 अगस्त वो पुस्तकालय दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु पब्लिक लाइब्रेरीज एक्ट कब लागू किया गया था? पारित नहीं पूछा गया यहाँ पर, लागू किस वर्ष किया गया है ये पूछा गया है। तमिलनाडु पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट पारित किया गया था 1948 में, लेकिन लागू पूछा गया है तो बताएँ 1948, बावन, पचास, उन्नीस सौ छप्पन। उन्नीस सौ अड़तालीस में क्या किया गया था? पारित। तो राइट आंसर इसमें ऑप्शन जो सी है वो होगा 1950 राइट आंसर होगा। क्या होगा? 1950 में इसे लागू किया गया था और ये किया गया था एक अप्रैल 1950 को। एक अप्रैल 1950 को ये तमिलनाडु पब्लिक लाइब्रेरीज एक्ट है वो लागू किया गया था। पारित की पूछे 1948 में सर्वप्रथम इसी राज्य में जो पब्लिक लाइब्रेरी एक्ट है वो पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, सीसी के कोलन क्लासिफिकेशन के किस संस्करण में ऐड यानी कि प्लस चिन्ह का प्रयोग प्रारंभ किया गया था? ऐड चिन्ह का प्रयोग कोलन क्लासिफिकेशन के किस संस्करण में किया जाने लगा? फोर्थ, सिक्स्थ, फिफ्थ या थर्ड? राइट आंसर क्या होगा अभी क्वेश्चन नंबर थ्री या ट्वेंटी थ्री में? ऑप्शन बी राइट होगा इसमें, सिक्स्थ एडिशन में, छठे एडिशन, छठे संस्करण में सीसी के ऐड चिन्ह का प्रयोग किया जाने लगा था। छठा संस्करण 1960 में कब आया था? 1960 में, और रिवाइज्ड आया था 1963, उन्नीस सौ तिरसठ में सिक्स्थ रिवाइज एडिशन। अगला क्वेश्चन है, वॉल पिक्चर प्रिंसिपल का सिद्धांत के सिद्धांत का प्रतिपादन कब किया गया था? वॉल पिक्चर प्रिंसिपल, इसका जो प्रतिपादन है वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा किया गया था और किस वर्ष किया गया था? ये फैसेट सीक्वेंस के सिद्धांतों में से एक है जिनका प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा। राइट आंसर इसमें ऑप्शन ए होगा। उन्नीस सौ बासठ में इसका प्रतिपादन है वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा किया गया था, 1962। ऑप्शन ए क्या होगा इसमें? राइट होगा। फैसेट सीक्वेंस से संबंधित सिद्धांत है ये जो डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा प्रतिपादित है। अगला क्वेश्चन है, सीसी की मुख्य प्रविष्टि में कुल कितने अनुच्छेद होते हैं? कोलन क्लासिफिकेशन की मुख्य प्रविष्टि, मुख्य एंट्री में कितने अनुच्छेद होते हैं? पाँच, चार, आठ या छः? तो ऑप्शन डी राइट होगा, छः अनुच्छेद होते हैं। ऑप्शन डी क्या होगा? राइट। कितने अनुच्छेद हो गए? छः अनुच्छेद। अगला क्वेश्चन, डॉक्टर एस आर रंगनाथन के अनुसार सी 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 यानी कि क्लासिफाइड कैटलॉग कोड में सहायक प्रविष्टियों की संख्या कितनी है? सहायक प्रविष्टियों की संख्या पूछिए कितनी है? पाँच, चार, आठ या छः? तो इसमें ऑप्शन डी राइट होगा, छः। कितनी है? ऑप्शन डी राइट, छः प्रविष्टियाँ हैं सहायक प्रविष्टियाँ। ऑप्शन डी इसमें क्या होगा? राइट होगा। तो इसमें पांच प्रकार की, कितने प्रकार की, सॉरी भी, पांच प्रकार की सहायक प्रविष्टियों, सहायक प्रविष्टियां यानी कि एडेड एंट्रीज होती हैं। किसमें? सी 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 में जो सहायक प्रविष्टियां या एडेड एंट्रीज है वो पांच प्रकार की, कितने? पांच प्रकार की होती है। अगला क्वेश्चन है, चैन इंडेक्सिंग का उल्लेख रंगनाथन ने अपनी किस पुस्तक में किया था? चैन इंडेक्सिंग का उल्लेख है वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा अपनी किस पुस्तक में किया गया? लाइब्रेरी बुक सिलेक्शन उन्नीस सौ बावन में, थ्योरी ऑफ लाइब्रेरी कैटलॉगिंग 1938 में, रेफरेंस सर्विस 1961, हेडिंग एंड कैनन 1955। तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन बी इसमें राइट होगा, थ्योरी ऑफ कैटलॉगिंग 1938 में डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा चैन इंडेक्सिंग का प्रयोग है वो किया गया था। किसमें? थ्योरी ऑफ लाइब्रेरी कैटलॉगिंग 1938 में। अगला क्वेश्चन है, क्विक शब्द का प्रतिपादन सर्वप्रथम अनुकरण हेतु किसके द्वारा किया गया था? क्विक शब्द का प्रतिपादन सर्वप्रथम सबसे पहले अनुकरण हेतु किसके द्वारा किया गया? W A Katz, H P Luhn, doctor S R Ranganathan या डब्ल्यू सी बी सेयर्स द्वारा। तो ऑप्शन बी राइट होगा, हंस पीटर लुहान यानी कि एच पी लुहान द्वारा सर्वप्रथम क्विक शब्द का जो प्रतिपादन है या प्रयोग है वो अनुकरण के लिए किया गया था। ऑप्शन बी क्या होगा इसमें? राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, लाइब्रेरी 2.0 का विकास कब किया गया था? लाइब्रेरी 2.0 का विकास 2005, 2007, 2009 में या 2006 में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 2006 में लाइब्रेरी 2.0 शब्द का विकास किया गया था। लाइब्रेरी 2.0 का विकास है वो 2006 में, और ये माइकल केसी द्वारा, किसके द्वारा? माइकल केसी द्वारा इसका विकास है 2006 में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, वेब 2.0 का विकास किसने किया था? वेब 2.0 का विकास किसने किया था?
Michael Casey, Jack Dorsey, Tim O'Reilly या विलियम गिब्सन। तो टिम ओरेली द्वारा किया गया, ऑप्शन सी राइट होगा। वेब 2.0 शब्द का विकास टिम ओरेली और लाइब्रेरी 2.0 माइकल केसी द्वारा 2006 में, और ये किया गया था 2005 में। वेब 2.0 शब्द का विकास 2005 में टिम ओरेली द्वारा और लाइब्रेरी 2.0 का विकास 2006 में माइकल केसी द्वारा। अगला क्वेश्चन है, इंडियन बुक रिपोर्टर का प्रकाशन सर्वप्रथम किस वर्ष किया गया था? इंडियन बुक रिपोर्टर का जो प्रकाशन है वो सर्वप्रथम किस वर्ष किया गया था? 1977 में, 1965, 1972 या उन्नीस सौ तिरसठ? तो राइट आंसर इसमें ऑप्शन बी, ऑप्शन बी होगा, 1965, 1965 में किया गया था और ये गुड़गांव हरियाणा में, गुरुग्राम या गुड़गांव हरियाणा में। इंडियन बुक रिपोर्टर का प्रकाशन 1965 में गुरुग्राम हरियाणा में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, बीएनबी यानी कि ब्रिटिश नेशनल बिब्लियोग्राफी का इलेक्ट्रॉनिक स्वरूप में प्रकाशन कब से हो रहा है? बीएनबी का इलेक्ट्रॉनिक स्वरूप में प्रकाशन किस वर्ष शुरू हुआ था? 2003, 1950, 2001 या 1980? तो ऑप्शन ए राइट होगा इसमें, 2003 में इसका जो इलेक्ट्रॉनिक प्रकाशन है वो शुरू हुआ था बीएनबी का। बीएनबी की जो शुरुआत है वो प्रिंट एडिशन मान लें या इसके प्रारंभ 1950 में, 1950 में क्या हुआ था, इसकी शुरुआत हुई थी, जबकि इसका जो प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक स्वरूप है उसकी शुरुआत 2003 में हुई थी। अगला क्वेश्चन, उचित समय पर उचित पाठक को उचित पुस्तक प्रदान करने के पुस्तक चयन का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? उचित समय पर उचित पाठक को उचित पुस्तक प्रदान करने का जो पुस्तक चयन का सिद्धांत है उसका प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? Melvil Dewey, doctor S R Ranganathan, L R McAlvin या ड्यूरी। तो ऑप्शन डी राइट होगा, ड्यूरी द्वारा। किसके द्वारा? ड्यूरी द्वारा इसका प्रतिपादन किया गया था और 1930 में, कब किया था? 1930 में। ऑप्शन डी राइट होगा इसमें, ड्यूरी। अगला क्वेश्चन, समन्वय यानी कि कोऑर्डिनेशन से संबंधित व्यक्ति है। समन्वय या कोऑर्डिनेशन से संबंधित है Mary Parker Follett, Koontz O'Donnell, colonel Derwick या जॉर्ज आर टेरी. तो ऑप्शन ए राइट होगा, मैरी पार्कर फोलेट है वो समन्वय से संबंधित व्यक्ति थे, Mary Parker Follett. Option A क्या होगा इसमें? राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, ए सी आर टू का संपादन किसके द्वारा किया गया था? ए ए सी आर टू का संपादन किसके द्वारा किया गया था? Michael Gorman, Paul Harris, Paul W Winkler या ए व सी दोनों द्वारा? ए व सी दोनों द्वारा। तो राइट आंसर इसमें क्या होगा भी? ऑप्शन डी राइट होगा। ए और सी दोनों द्वारा इसका संपादन किया गया था। माइकल गोरमैन और पॉल पॉल डब्ल्यू विंकलर, इन दोनों के द्वारा ए सी आर टू का संपादन किया गया। ए सी आर वन की जो प्रकाशन है वो नाइनटीन सेवेंटी एट, उन्नीस सौ अठहत्तर में ए सी आर वन का क्या हुआ था? प्रारंभ हुआ था। और इसमें जो संशोधन है वो उन्नीस सौ अट्ठासी, ए सी आर सेकंड का प्रकाशन उन्नीस सौ अट्ठासी संशोधन किए गए थे ए सी आर सेकंड में। शुरुआत इसकी उन्नीस सौ अठहत्तर में हुई थी, उन्नीस सौ अट्ठासी में संशोधन, उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में और दो हज़ार दो, तीन बार इसमें अब तक संशोधन हो चुके हैं ए सी आर टू में। शुरुआत हुई थी इसकी उन्नीस सौ अठहत्तर में। प्रकाशन कब किया गया था? ए सी आर टू का प्रकाशन, ए सी आर टू का प्रकाशन उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया था। कब है? उन्नीस सौ अठहत्तर में। संशोधन हुए थे इसमें उन्नीस सौ अट्ठासी में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में और दो हज़ार दो में, तीन बार इसमें संशोधन हो चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, श्रृंखला प्रक्रिया में ऐसी कड़ी जो क्लास नंबर में दिए गए किसी अंक या अंक समूह के द्वारा बनती है कहलाती है। तो ऐसी कड़ी क्या कहलाएगी? खोज कड़ी, कृत्रिम कड़ी, अखोज कड़ी या मिथ्या कड़ी। तो कृत्रिम कड़ी, कृत्रिम कड़ी कहलाएगी, कृत्रिम, कृत्रिम कड़ी कहलाएगी ऐसी श्रृंखला प्रक्रिया में ऐसी कड़ी जो क्लास नंबर में दिए गए किसी अंक या अंक समूह के द्वारा बनती है, कृत्रिम कड़ी कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, एमबीओ के अनुसार सीसीसी क्लासिफाइड कैटलॉग कोड की मुख्य प्रविष्टि में कितने अनुच्छेद होते हैं? एमबीओ के अनुसार सीसीसी की मुख्य प्रविष्टि में कितने अनुच्छेद होते हैं? छः, चार, आठ या सात? तो ऑप्शन ए राइट होगा, छह अनुच्छेद होते हैं इसमें कितने? छह अनुच्छेद। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ पैंसठ तक ए ए सी आर वन के संपादन का कार्य किसने किया था? ए सी आर वन का जो संपादन है वो उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ पैंसठ तक किसके द्वारा किया गया था? Seymour Lubetzky, Neil Magnan, C Sumner Spalding या ए एच चैपलिन द्वारा।
तो राइट आंसर होगा option C, C Sumner Spalding के द्वारा। ए सी आर वन का जो संपादन का कार्य है वो उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ पैंसठ तक किया गया था। इसके अलावा यदि बात करें तो सबसे पहले 1956 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक, 1956 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक इसका जो संपादन का कार्य है वो सेम्योर लुबेट्ज़की द्वारा किया गया था। 1956 से उन्नीस सौ बासठ सेम्योर लुबेट्ज़की द्वारा और उन्नीस सौ बासठ से पैंसठ तक सी सुमनेर स्पेल्डिंग द्वारा। ऑप्शन सी इसमें क्या होगा? राइट। अगला क्वेश्चन है, ए सी आर वन के दो संस्करणों में से ब्रिटिश टेक्स्ट में नियमों की संख्या थी। ए सी आर वन है वो दो संस्करणों में प्रकाशित किया गया था, ब्रिटिश टेक्स्ट और अमेरिकन टेक्स्ट। इसमें ब्रिटिश टेक्स्ट में नियमों की संख्या पूछी गई है, तो कितने नियम थे भाई? राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, 226 नियम। ब्रिटिश टेक्स्ट में 226 नियम थे और अमेरिकन टेक्स्ट में नियमों की संख्या थी 216। कितने थे? 216। ब्रिटिश टेक्स्ट में 226 और अमेरिकन टेक्स्ट में 216। नेक्स्ट है, डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा विषय निर्माण की विधियों का प्रतिपादन किस वर्ष किया गया था? डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा विषय निर्माण की विधियों का प्रतिपादन किस वर्ष किया गया था? राइट आंसर क्या होगा भाई? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ सत्तर। तो ऑप्शन सी राइट होगा।
1960 में रंगनाथन द्वारा विषय निर्माण की किन विधियों का प्रतिपादन किया गया था? 1960 में डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा है वो विषय निर्माण की किन विधियों का प्रतिपादन या निर्माण किया गया था? आसवन, विच्छेदन, विलयन, अनाच्छादन, ए और सी दोनों, यानी कि आसवन और विलयन दोनों या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन ई राइट होगा, ए और सी दोनों। आसवन और विलयन इन दोनों विधियों का जो प्रतिपादन है वो डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा 1960 में किया गया था। कब किया गया था? 1960 में। जबकि इससे पहले 1950 में, कब? 1950 में। इससे पहले इन्होंने चार विधियों का प्रतिपादन किया था विषय निर्माण की, वो थी शिथिल समुच्चय। क्या? ध्यान से सुनने भी, शिथिल समुच्चय, साथ में लिख भी नोट डाउन भी कर लें। नंबर दो है परतबंदी या स्तरण विधि, नंबर तीन विच्छेदन और नंबर चार अनाच्छादन। तो इन चार विधियों का जो प्रतिपादन है वो 1950 में किया गया सर्वप्रथम, और आसवन और विलयन विधि का जो प्रतिपादन है वो 1960 में किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, मुझे संदेह है कि वर्गीकरण के बिना कोई भी व्यक्ति एक दिन भी जीवित नहीं रह सकता। ये जो कथन है वर्गीकरण के बारे में, ये जो परिभाषा है वो किसके द्वारा दी गई थी? डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा, जे डी ब्राउन द्वारा, डब्ल्यू सी बी शेयर्स द्वारा या ए और बी दोनों द्वारा द्वारा यानी कि डॉक्टर एस आर रंगनाथन और जे डी ब्राउन दोनों द्वारा। तो किसके द्वारा ये परिभाषा दी गई कि मुझे संदेह है कि वर्गीकरण के बिना कोई भी व्यक्ति एक दिन भी जीवित रह पाएगा? तो ऑप्शन सी राइट होगा इसमें। ये कथन या परिभाषा डब्ल्यू सी बी शेयर्स द्वारा दी गई थी। किसके द्वारा? शेयर्स द्वारा। ऑप्शन सी राइट होगा इसमें। अगला क्वेश्चन है, किसके अनुसार पुस्तकों को समानता और भिन्नता के आधार पर व्यवस्थित करना ही पुस्तकालय वर्गीकरण है? क्या है? किसके अनुसार, किस व्यक्ति के अनुसार पुस्तकों को समानता और विभिन्नता या भिन्नता के आधार पर व्यवस्थित करना ही पुस्तकालय वर्गीकरण माना है? जे एस मिल ने, सी ए कटर, मार्गरेट मान या डॉक्टर एस आर रंगनाथन। तो ऑप्शन सी राइट होगा इसमें, सोचने वाली कोई बात नहीं है, जहां भी आ जाए समानता और भिन्नता, तो ये मार्गरेट मान की परिभाषा होगी। ऑप्शन सी राइट होगा। व्यक्ति से संबंधित आए तो डॉक्टर एस आर रंगनाथन होगा। क्या होगा? Doctor S R Ranganathan. तो ऑप्शन सी इसमें क्या है? राइट है अभी, मार्गरेट मान। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष भारतीय कॉपीराइट एक्ट उन्नीस सौ सत्तावन, भारतीय कॉपीराइट एक्ट में सर्वाधिक संशोधन हुआ? कौन से वर्ष में भारतीय कॉपीराइट एक्ट में सर्वाधिक संशोधन हुआ था? 2012 में, 2006 में, 1972 में या 2011 में? तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन ए राइट होगा। सर्वाधिक जो संशोधन हुआ था वो 2012 में हुआ था। सबसे अधिक संशोधन कब हुआ? 2012 में। भारतीय कॉपीराइट एक्ट है वो पारित किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन में। यदि आपको लागू की पूछे तो ये लागू हुआ था 21 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को। 21 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को भारतीय कॉपीराइट एक्ट लागू हुआ, जबकि पारित उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। अब तक इसमें टोटल छः बार संशोधन किए जा चुके हैं। कितनी बार? छः बार। सर्वाधिक संशोधन 2012 में हुआ। इसकी जो अवधि है वो लेखक की मृत्यु के बाद 60 वर्ष तक, लेखक की मृत्यु के बाद 60 वर्ष तक है इसकी अवधि है भारतीय कॉपीराइट एक्ट उन्नीस सौ सत्तावन की।
अगला क्वेश्चन है, पेपरलेस सोसाइटी का संबंध किससे है? पेपरलेस सोसाइटी का संबंध पूछा गया है किससे है? इलेक्ट्रॉनिक स्टोरेज से, इलेक्ट्रॉनिक संचार से, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन से, या ऑप्शन डी है इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन और स्टोरेज, इन दोनों से। तो ऑप्शन डी राइट होगा इसमें, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन और स्टोरेज से संबंधित है ये पेपरलेस सोसाइटी। ऑप्शन है डी राइट होगा इसमें, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन और स्टोरेज। अगला क्वेश्चन है, यूएस में एएलए अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन द्वारा अप्रैल है ये, यहाँ पर अप्रैल माह में किस दिन है वो नेशनल बुक मोबाइल डे आयोजित किया जाता है? किसके द्वारा? एएलए द्वारा। कहाँ पर किया जाता है? यूएसए में। अप्रैल माह में नेशनल बुक मोबाइल डे है वो किस वार को या किस दिन आयोजित किया जाता है? रविवार, बुधवार, सोमवार या शुक्रवार? तो ऑप्शन बी राइट होगा, बुधवार को आयोजित किया जाता है अप्रैल माह में। अगला क्वेश्चन है, किसने प्रबंध को व्यक्तियों से मिलकर कार्य करने की कला कहा है? किसके द्वारा प्रबंध को व्यक्तियों से मिलकर कार्य करने करवाने की कला कहा गया है? जॉर्ज आर टेरी द्वारा, F W Taylor, Ross Murray या मैरी पार्कर फोलेट द्वारा। तो ऑप्शन है इसमें क्या होगा भी राइट है, ऑप्शन डी होगा, Mary Parker Mary Parker Follett द्वारा ये कथन कहा गया है कि प्रबंध है वो व्यक्तियों से मिलकर कार्य करवाने की क्या है, कला है। ऑप्शन डी क्या होगा इसमें राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, आईएनबी में, इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी में सूचियों के व्यवस्थापन के लिए किस पद्धति का प्रयोग किया जाता है? डीडीसी, यूडीसी, सीसी या ए और सी दोनों का। इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी में सूचियों के व्यवस्थापन के लिए किस पद्धति का प्रयोग करते हैं? तो ऑप्शन डी राइट होगा इसमें, ए और सी दोनों का प्रयोग किया जाएगा इसमें। डीडीसी और सीसी यानी कि कॉलन क्लासिफिकेशन दोनों पद्धतियों का प्रयोग इसमें किया जाता है। ऑप्शन डी क्या होगा इसमें राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, एएसलिब बुक लिस्ट के प्रकाशन की अवधि क्या है? एएसलिब बुक लिस्ट के प्रकाशन की अवधि पूछा गया है, क्या है? त्रैमासिक, अर्धवार्षिक, मासिक या वार्षिक? तो ऑप्शन सी राइट होगा, मासिक अवधि में प्रकाशित किया जाता है ये एएसलिब बुक लिस्ट। क्या है प्रकाशन की अवधि? मंथली, मासिक। 1935 से इसका प्रकाशन है वो किया जा रहा है। कब से? 1935 से। और इसमें जो प्रविष्टियां हैं वो यूडीसी यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन पद्धति के आधार पर इसमें प्रविष्टियाँ की जाती है। किसमें? एएसएलई बुक लिस्ट। प्रकाशन की अवधि मासिक, प्रकाशन हो रहा है इसका 1935 से। अगला क्वेश्चन, पुस्तक के जिल्दबंदी भाग पर नीचे की ओर से कितनी जगह छोड़कर स्पाइन टैग चिपकाई जाती है? 1.25, 1.025, 1.05 या 1.0025। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 1.25 स्पेस है इसमें दिया जाता है और 1.25 को छोड़कर स्पाइन टैग है वो नीचे की ओर पुस्तक के जिल्दबंदी भाग पर चिपकाई जाती है। ऑप्शन ए क्या होगा इसमें? राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय पुस्तकालयों के लिए स्टाफ फॉर्मूला का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? भारत में विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय पुस्तकालयों के लिए स्टाफ फॉर्मूला का जो प्रतिपादन है या निर्माण है वो किसके द्वारा किया गया था? Peter F Drucker, Margaret Mann, F W Taylor या डॉक्टर एस आर रंगनाथन। तो ऑप्शन डी राइट होगा, रंगनाथन द्वारा ये फॉर्मूला दिया गया था। स्टाफ फॉर्मूला किसके द्वारा? डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा। ऑप्शन डी क्या होगा इसमें? राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, ISSN international standard serial number कितने भागों में विभाजित होता है? आईएसएसएन नंबर है वो कितने भागों में विभाजित होता है? दो भागों में, पाँच भागों में, चार भागों में या तीन भागों में? तो राइट आंसर क्या होगा जी? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, दो भागों में विभाजित किया जाता है ये आईएसएसएन नंबर और ये आठ अंकों से मिलकर बना होता है। कितने अंकों का होता है भी ये? आठ अंकों का। और ये आठ अंक है वो दो भागों में विभाजित होते हैं। इसकी जो शुरुआत है वो 1971, 1971 से, 1971 से इसकी शुरुआत की गई थी। आठ अंकों का ये दो भागों में विभाजित होता है आईएसएसएन नंबर। अगला क्वेश्चन है, ग्रंथ को नष्ट करने वाला व्यक्ति कहलाता है। ग्रंथ को नष्ट करने वाला व्यक्ति क्या कहलाएगा अभी? बिब्लियोफोल, एपोग्राफ, बिब्लियोक्लास्ट या इनमें से कोई नहीं। तो बिब्लियोपोल तो वो व्यक्ति कहलाएगा जो दुर्लभ साहित्य से जुड़ा हो। किससे? दुर्लभ साहित्य से जुड़ा व्यक्ति क्या कहलाएगा अभी? बिब्लियोपोल। और इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बिब्लियोक्लास्ट कहलाएगा ये, जो ग्रंथों को नष्ट करने वाला व्यक्ति क्या कहलाएगा अभी? बिब्लियोक्लास्ट। ऑप्शन सी राइट होगा।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? उक्त कथन या इस प्रश्न का उत्तर हम किस प्रकार की संदर्भ सेवा से प्रदान की जाएगा? विस्तृत संदर्भ सेवा से, त्वरित संदर्भ सेवा से, दोनों ए और बी से या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा बी? राइट आंसर इसमें होगा ऑप्शन है बी, त्वरित संदर्भ सेवा। रेडी रेफरेंस सर्विस से इस क्वेश्चन का आंसर है वो हम प्राप्त कर सकते हैं, इसी के द्वारा इसका आंसर प्रदान किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर एस आर रंगनाथन में संदर्भ सेवाओं के कितने चरण बताए हैं? डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने संदर्भ सेवाओं के कितने चरण बताए हैं? प्रकार की बात करें तो दो प्रकार की ये संदर्भ सेवाएँ डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने बताई है, रेडी रेफरेंस सर्विस और लॉन्ग रेफरेंस सर्विस, त्वरित संदर्भ सेवा और विस्तृत संदर्भ सेवा। चरणों की बात करें तो कितने चरण बताए हैं भी? दो, पाँच, तीन या चार। तो ऑप्शन सी राइट होगा, तीन चरण बताए हैं डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने संदर्भ सेवाओं के। ऑप्शन सी क्या होगा भाई? राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, Random House dictionary of English language को प्रथम बार किस वर्ष प्रकाशित किया गया था? Random House dictionary of English language को पहली बार है वो किस वर्ष प्रकाशित किया गया? उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ पैंसठ या उन्नीस सौ उनहत्तर को। तो राइट आंसर होगा इसमें ऑप्शन बी, उन्नीस सौ छियासठ में किया गया था। Random House dictionary of English language को प्रथम बार उन्नीस सौ छियासठ में प्रकाशित किया गया था। ऑप्शन बी क्या होगा? राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, इन्फा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इन्फा का मुख्यालय लंदन, वाशिंगटन, नई दिल्ली या नागपुर। तो इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन सी क्या होगा? राइट होगा। इन्फा का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? न्यू दिल्ली। चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को इसकी क्या हुई थी स्थापना? चौदह नवंबर 1959 को इसको स्थापित किया गया था इन्फा को, और दुर्गादास द्वारा। किसके द्वारा भी? दुर्गादास द्वारा। मुख्यालय नई दिल्ली में स्थापित किया चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनसठ दुर्गादास द्वारा इन्फा को। अगला क्वेश्चन है, इंडियन बुक इंडस्ट्री किस प्रकार की ग्रंथ सूची है? इंडियन बुक इंडस्ट्री किस प्रकार की ग्रंथ सूची है? राष्ट्रीय ग्रंथ सूची है, विषय ग्रंथ सूची है, व्यापारिक ग्रंथ सूची है या उपरोक्त में से कोई नहीं? National bibliography, subject bibliography, trade bibliography या none of these. Right answer क्या होगा भाई? ऑप्शन सी ट्रेड बिब्लियोग्राफी, यानी कि ये एक प्रकार से व्यापारिक ग्रंथ सूची है ये इंडियन बुक इंडस्ट्री।
बात करें इसकी तो इसकी जो शुरुआत है वो 1969 उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी शुरुआत की गई थी। इसका जो प्रकाशन है वो मासिक रूप से किया जाता है। किस प्रकार? मंथली प्रकाशित की जाती है मासिक रूप से। और नई दिल्ली से, कहाँ से भाई? नई दिल्ली से इसका प्रकाशन है किया जाता है, न्यू दिल्ली से। प्रकाशन की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। व्यापारिक ग्रंथ सूची है ये, इंडियन बुक इंडस्ट्री। मासिक रूप से इसका प्रकाशन नई दिल्ली से किया जाता है। अगला क्वेश्चन, डीडीसी के किस संस्करण में पुनर्निर्मित अनुसूची यानी कि फोनिक्स शेड्यूल का प्रारंभ हुआ था? चौदहवें संस्करण, अठारहवें, पंद्रहवें या सोलहवें? राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन डी राइट होगा। सोलहवें संस्करण में फोनिक्स शेड्यूल यानी कि पुनर्निर्मित अनुसूची का प्रयोग प्रारंभ हुआ था। ऑप्शन डी इसमें राइट होगा। सोलहवां संस्करण है वो 1958 में आया था। कब आया था भाई? 1958, उन्नीस सौ अट्ठावन में इसको प्रकाशित किया गया था। डीडीसी के सोलहवें संस्करण को दो खंडों में इसका प्रकाशन है वो किया गया था। कितने? दो खंडों में। इसमें जो पेज थे वो थे दो हज़ार चार सौ उनचालीस। कितने पेज थे? चौबीस सौ उनचालीस पेज थे। और इसका जो प्रकाशन है वो बेंजामिन ए कस्टर, किसके द्वारा? बेंजामिन ए कस्टर और एक अन्य व्यक्ति थे डी हाइकिन। क्या थे भाई? डी हाइकिन द्वारा इसका प्रकाशन किया गया था। बेंजामिन ए कस्टर और डी हाइकिन द्वारा डीडीसी के जो सोलहवां संस्करण है जिसमें फोनिक शेड्यूल का प्रारंभ किया गया, जो दो खंडों में प्रकाशित हुआ और जिसमें पेजों की संख्या चौबीस सौ उनचालीस थे, उसका प्रकाशन है किया गया था। इसका प्रकाशन 1958 में किया गया था। अगला क्वेश्चन, डॉक्टर रंगनाथन के बुक नंबर फॉर्मूला में कितने तत्व होते हैं? डॉक्टर एस आर रंगनाथन द्वारा जो book formula, book number formula दिया गया था उसमें तत्वों की संख्या पूछी गई है। आठ तत्व, छः, पाँच या नौ। तो इसमें आठ तत्व होते हैं। ऑप्शन ए क्या होगा अभी? राइट होगा। इसमें कितने तत्व होते हैं? आठ। ऑप्शन ए राइट होगा। आठ तत्वों की बात करें तो कौन कौन से होते हैं? इसका जो बुक नंबर फॉर्मूला है वो इस प्रकार से होगा। एल यानी कि लैंग्वेज, इनमें कोई चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाए। उसके बाद एफ यानी कि फोरम, एल लैंग्वेज, ये डॉक्टर एस आर रंगनाथन का बुक फॉर्मूला है। एल और एफ के बीच कोई चिन्ह नहीं आएगा। एफ यानी कि फॉर्म, और एफ के बाद वाई, इनमें भी कोई चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा। वाई यानी कि ईयर ऑफ पब्लिकेशन, वाई के बाद ए, इनके बीच में भी कोई चिन्ह नहीं होगा। ए के बाद डॉट का प्रयोग किया जाएगा। किसका? ए के बाद डॉट चिन्ह का प्रयोग किया जाएगा। ए यानी कि एक्सेशन, ए के बाद वी, वी के बाद हाइफन चिन्ह का प्रयोग किया जाएगा। वी यानी कि वॉल्यूम, और वी के बाद एस, एस के बाद सेमीकोलन, सेमीकोलन चिन्ह का प्रयोग होगा। एस, एस यानी कि सप्लीमेंट, और एस के बाद सी, सी यानी कि कॉपी नंबर, और सी के बाद कोलन चिन्ह का प्रयोग किया जाएगा, और अंत में सी आर का प्रयोग होगा। तो इस प्रकार ये आठ तत्व हैं डॉक्टर एस आर रंगनाथन के बुक नंबर के फॉर्मूले में। सबसे पहले एल लैंग्वेज, उसके बाद फॉर्म, उसके बाद ईयर ऑफ पब्लिकेशन, उसके बाद एक्सेशन, ए के बाद डॉट चिन्ह का प्रयोग होगा, उसके बाद वॉल्यूम्स, we के बाद हाइफन चिन्ह का प्रयोग होगा, उसके बाद एस यानी कि सप्लीमेंट, सप्लीमेंट के बाद सेमीकोलन चिन्ह का प्रयोग होगा, उसके बाद कॉपी नंबर, सी, सी के बाद कोलन चिन्ह का प्रयोग होगा, और अंत में सी आर यानी कि क्रिटिसिज्म नंबर। तो इस प्रकार इसमें ये आठ तत्वों का प्रयोग किया जाता है। सी यानी कि ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर के माध्यम से ओहियो विश्वविद्यालय में एल्डन लाइब्रेरी द्वारा सर्वप्रथम ऑनलाइन कैटलॉग की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ओसीएलसी द्वारा जो ऑनलाइन कैटलॉग की शुरुआत है वो सर्वप्रथम किसके द्वारा की गई थी? ये ओहियो विश्वविद्यालय में जो एल्डन लाइब्रेरी थी उसमें सर्वप्रथम की गई थी। आपके जो ऑप्शन है वो है उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ उनहत्तर या उन्नीस सौ इकसठ। राइट आंसर क्या होगा भाई? ऑप्शन ए राइट होगा इसमें। 1971, 1971 में ओसीएलसी ओसीएलसी द्वारा एल्डन लाइब्रेरी जो ओहियो विश्वविद्यालय में स्थित है उसके द्वारा सर्वप्रथम ऑनलाइन कैटलॉग की शुरुआत की गई थी। कब? 1971 में, और ये की गई थी 26 अगस्त 1971 को, 26 अगस्त। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ की स्थापना कब की गई? डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ या उन्नीस सौ छप्पन। तो ऑप्शन सी राइट होगा 1958। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, पुस्तकालय में बड़े आकार की पुस्तक का कलेक्शन नंबर किस प्रकार दर्शाया जाएगा? बड़े आकार की जो पुस्तक होगी पुस्तकालय में, उसका जो कलेक्शन नंबर है उसको किस प्रकार दर्शाया जाएगा? ओवरलाइन द्वारा, वृत्तांकित करके, अंडरलाइन द्वारा या दोनों तरफ लाइनों द्वारा। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? ऑप्शन ए राइट होगा, इसमें ओवरलाइन करे दिखाया जाएगा। ऑप्शन ए क्या होगा? राइट। पुस्तकालय में जो बड़े आकार की पुस्तक होती है उसका जो कलेक्शन नंबर है वो ओवरलाइन, ओवरलाइन कर दिखाया जाएगा, जबकि जो छोटे आकार की पुस्तक होगी उसको अंडरलाइन करके, छोटे आकार की पुस्तक को अंडरलाइन करके दर्शाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सीसी यानी कि कोलन क्लासिफिकेशन के सेवंथ सातवें संस्करण का निर्माण निम्नलिखित में से किसके द्वारा नहीं किया गया था? कोलन क्लासिफिकेशन का जो सातवां यानी कि जो अंतिम संस्करण है जो 1987 में प्रकाशित किया गया था, रंगनाथन की मृत्यु के पश्चात इसका प्रकाशन हुआ था। इनमें से कौन सा व्यक्ति इसमें शामिल नहीं था? ऑप्शन है doctor S R Ranganathan, Sitaram, Neil Meghnan या गोपीनाथ। तो राइट आंसर रंगनाथन होगा, क्योंकि इनकी मृत्यु के पश्चात इसको प्रकाशित किया गया था। रंगनाथन के ये तीनों शिष्य थे, सीतारमन, नील मेघनन और गोपीनाथ। इन तीनों द्वारा जो कोलन क्लासिफिकेशन का सातवां संस्करण है उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, सीसी के किस संस्करण में जीरो चिन्ह का प्रयोग प्रारंभ हुआ था? जीरो का प्रयोग कोलन क्लासिफिकेशन के किस संस्करण में प्रारंभ किया गया था? ऑप्शन इस प्रकार है, सेकंड में, फर्स्ट में, थर्ड में या फोर्थ में। तो ऑप्शन बी इसमें राइट होगा। पहले संस्करण में ही जीरो का जो प्रयोग है वो कोलन क्लासिफिकेशन में शुरू हो गया था। इसमें फर्स्ट संस्करण जो 1933, 1933 में प्रकाशित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, सीसी के किस संस्करण में सिंगल इन्वर्टेड कोमा का प्रारंभ हुआ था? सिंगल इन्वर्टेड कोमा का प्रारंभ कोलन क्लासिफिकेशन के किस संस्करण में हुआ? सेकंड, फोर्थ, फर्स्ट या सिक्स्थ? तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन डी इसमें राइट होगा, सिक्स्थ संस्करण में, छठे संस्करण में सिंगल इन्वर्टेड कोमा और इसके साथ ही ऐड चिन्ह का, किसका? ऐड चिन्ह, प्लस का जो निशान होता है इसका, और सिंगल इन्वर्टेड कोमा दोनों का जो प्रयोग है वो कोलन क्लासिफिकेशन के छठे संस्करण में प्रारंभ हुआ था। छठा संस्करण 1960 में प्रकाशित किया गया था। इसका जो रिवाइज एडिशन है, यानी कि छठे संस्करण का जो रिवाइज एडिशन है, उसका प्रकाशन हुआ था उन्नीस में। अगला क्वेश्चन है ए सी आर टू में संदर्भ प्रविष्टियाँ कितने प्रकार की है? ए सी आर सेकंड में संदर्भ प्रविष्टियाँ हैं वो कितने प्रकार की है? रेफरेंस एंट्रीज पाँच, चार, छः या तीन? तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन बी राइट होगा। चार प्रकार की रेफरेंस प्रविष्टियाँ हैं, संदर्भ प्रविष्टियाँ हैं कितने प्रकार की? चार प्रकार की। इसके अलावा बात करें इसमें एडेड एंट्रीज, इतर प्रविष्टियाँ, एडेड एंट्रीज की जो संख्या है वो पाँच प्रकार की है। कितने? एडेड एंट्रीज पाँच और संदर्भ प्रविष्टियाँ चार प्रकार की। अगला क्वेश्चन है, आरडीए का विकास किस वर्ष किया गया था? आरडीए का विकास किस वर्ष किया गया था? 2011, दो सॉरी 2009, 2005, 2010 या 2011 में? तो इसमें जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन है सी, 2010 में आरडीए का विकास हुआ था। कब? 2010 में। अगला क्वेश्चन है, आईएसबीडी का अंतिम संस्करण किस वर्ष प्रस्तुत किया गया? इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बिब्लियोग्राफिक डिस्क्रिप्शन का जो अंतिम संस्करण है वो किस वर्ष प्रस्तुत किया गया? 2011, 2010, उन्नीस सौ उनहत्तर या 2012? तो राइट आंसर इसमें ऑप्शन ए होगा, 2011 में इसका जो अंतिम संस्करण है उसको प्रकाशित किया गया था। आईएसबीडी का अंतिम एडिशन 2011 में। ऑप्शन ए क्या होगा भी राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, T Q M total quality management में कितने प्रकार के स्तंभ है? कितने प्रकार के स्तंभों का यूज टी क्यू एम में किया जाता है? चार, छः, पाँच या तीन? तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन सी राइट होगा। इसमें पांच प्रकार के स्तंभ टी क्यू एम में प्रयोग किए जाते हैं। कौन कौन से है? सबसे पहले है, नोट डाउन कर ले भी लिख ले। सबसे पहला जो है वो है संगठन, दूसरा हो गया प्रक्रिया, नंबर तीन नेतृत्व, नंबर चार उत्पाद और जो नंबर पाँच है वो हो गई प्रतिबद्धता। तो ये पांच प्रकार के जो स्तंभ है वो टी क्यू एम में प्रयोग किए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है, रिसेंट इंडियन बुक के प्रकाशन की अवधि क्या है? रिसेंट इंडियन बुक के प्रकाशन की अवधि क्या है? मासिक, त्रैमासिक, वार्षिक या अर्धवार्षिक? तो राइट आंसर क्या होगा अभी? न्यू दिल्ली से इसका प्रकाशन किया जाता है। कहाँ से? न्यू दिल्ली से। इंडियन रिसेंट बुक का जो प्रकाशन है वो न्यू दिल्ली से किया जाता है और इसके जो प्रकाशन की अवधि है वो त्रैमासिक। ऑप्शन बी क्या होगा अभी? राइट होगा। त्रैमासिक इसको प्रकाशित किया जाता है न्यू दिल्ली से, नई दिल्ली से। अगला क्वेश्चन है, डेट्रियाट स्वर्णिगम स्वनिर्गम, डेट्रियाट स्वनिर्गम पद्धति का विकास किस वर्ष किया गया था? 1927, 28, 29 या 30? तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन सी राइट होगा इसमें 1929, 1929 में डेट्रियोट स्वनिर्गम पद्धति का विकास किया गया था और ये किया गया था राल्फ उलवेलिंग के द्वारा। किसके द्वारा? राल्फ उलवेलिंग द्वारा इसका निर्माण या प्रतिपादन किया गया था डेट्रियोट स्वनिर्गम पद्धति का उन्नीस सौ उनतीस में, और ये डेट्रियोट पब्लिक लाइब्रेरी में विकसित की गई थी। डेट्रियाट पब्लिक लाइब्रेरी में इसका विकास है किया गया था। अगला क्वेश्चन, पीपीबीएस प्रणाली को प्लानिंग प्रोग्रामिंग बजटिंग सिस्टम प्रणाली को प्रथम बार रॉबर्ट मैकनामारा ने किस वर्ष पेश किया था? 1971, 1981, 1951 या 1961? तो ये यूएस डोड में इसको प्रस्तुत किया गया था, यूएस के रक्षा विभाग में, और ये प्रस्तुत किया था, ऑप्शन डी राइट होगा इसमें 1961 में, और कहाँ पर है? यूएस डोड में। ऑप्शन क्या होगा इसमें? डी राइट होगा 1961। अगला क्वेश्चन है, संदर्भ सेवा की अवधारणा का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? रेफरेंस सर्विस की जो अवधारणा है उसका प्रतिपादन किसने किया? James I Wire, Samuel Sweetgreen, Samuel Rothstein या लुइस सोर्स? तो राइट आंसर क्या होगा अभी इसमें? क्वेश्चन नंबर 74 में ऑप्शन बी राइट होगा इसमें, सैमुअल स्वेटग्रीन द्वारा संदर्भ सेवा की जो अवधारणा है उसका प्रतिपादन किया गया था। क्या होगा? ऑप्शन है बी राइट होगा। और ये संदर्भ सेवा की जो शुरुआत है वो 1971 में,
अमेरिका में हुई थी। 1971 में सर्वप्रथम अमेरिका में संदर्भ सेवा रेफरेंस सर्विस की शुरुआत हुई थी। इसकी इसकी जो अवधारणा का प्रतिपादन है वो सैमुअल स्वेटग्रीन द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से रेफरेंस लाइब्रेरियन के गुण है। कौन कौन से गुण हैं जो रेफरेंस लाइब्रेरियन में आवश्यक है? कम से कम एमलिस होना, विनम्र व्यवहार, एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान, उपरोक्त सभी। तो ऑप्शन डी इसमें राइट होगा, सभी गुणों का होना एक रेफरेंस लाइब्रेरियन में आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, एसडीआई यानी कि हिंदी में बात करें तो चयनात्मक सूचना प्रसार सेवा में कितने प्रकार के स्टेप्स होते हैं? चयनात्मक सूचना प्रसार सेवा या एसडीआई में कितने प्रकार के स्टेप्स हैं? छः, पाँच, सात या आठ? तो राइट आंसर क्या होगा अभी? ऑप्शन सी होगा, सात प्रकार के स्टेप्स प्रयोग किए जाते हैं एसडीआई में चयनात्मक सूचना प्रसार सेवा में। कौन कौन से हैं एक बार लिख ले भाई। सबसे पहले है यूजर प्रोफाइल। क्या है? User profile. नंबर दो डॉक्यूमेंट प्रोफाइल। नंबर दो कौन सा है? Document profile. नंबर तीन matching the profile, matching the profile. Number चार है notification. Number five feedback. Number six modification और नंबर सेवन है रीडर रिसोल्यूशन। तो इस प्रकार ये सात प्रकार के स्टेप्स है वो एसडीआई में प्रयोग किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, इंपीरियल गजेटियर ऑफ इंडिया का प्रथम संस्करण कितने खंडों में प्रकाशित किया गया? इंपीरियल गजेटियर ऑफ इंडिया का प्रथम संस्करण कितने खंडों में प्रकाशित किया गया था? नौ, आठ, ग्यारह या दस? इसका जो प्रकाशन है वो 1881, 1881 में किया गया था। इंपीरियल गजेटियर ऑफ इंडिया का जो प्रथम संस्करण है उसको 1881 में प्रकाशित किया गया था और ये नौ खंडों में, ऑप्शन ए क्या होगा इसमें? राइट होगा, नौ खंडों में इसको प्रकाशित किया गया था। ऑप्शन ए क्या होगा? राइट होगा भी। अगला क्वेश्चन है, ग्रंथ सूची सूचना का किस प्रकार का स्रोत है? बिब्लियोग्राफी सूचना के किस प्रकार के स्रोत में सम्मिलित की जाती है? प्राथमिक स्रोत, द्वितीयक, तृतीयक या अनौपचारिक? तो ऑप्शन बी राइट होगा, द्वितीयक स्रोत में। ऑप्शन बी क्या होगा? राइट, द्वितीयक स्रोत में सम्मिलित की जाएगी ग्रंथ सूची या बिब्लियोग्राफी। अगला क्वेश्चन, मिश्रित अंकन का प्रयोग किस पद्धति में किया जाता है? मिश्रित अंकन का प्रयोग किस पद्धति में किया जाता है? यूडीसी, सीसी, ए व बी दोनों या डीडीसी? तो दोनों राइट होगा भी, यूडीसी और सीसी दोनों में ही मिश्रित अंकन का प्रयोग किया जाता है, जबकि डीडीसी में शुद्ध अंकन का। यूडीसी और सीसी कोलन क्लासिफिकेशन और यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन दोनों ही पद्धतियों में मिश्रित अंकन का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल लिटरेसी डे पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? इंटरनेशनल लिटरेसी डे है वो पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? 1969 में, 1971 में, 1967 में या 1977 में? तो राइट आंसर क्या होगी? ऑप्शन सी 1967 में पहली बार है वो उन्नीस सौ सड़सठ में इंटरनेशनल लिटरेसी डे मनाया गया था और ये मनाया जाता है 8 सितंबर को। कब है? 8 सितंबर को मनाया जाता है ये इंटरनेशनल लिटरेसी डे। पहली बार 1967 में मनाया गया था। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी इसको सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।